कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में जो कहा है वो चिंता जनक है गंबीर है ये कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे उसकी जड़ती करेंगे जान करेंगे और फिर उस संपर्ति को बाण देंगे पेरी माताओं बेहनों ये आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे यहां तक जाएंगे मैं कहने आया हूँ बाईयों बेहनों इन दिनों जो लोग कॉंग्रेस छोड़कर के बाहर निकले हैं बे एक बात बड़ी गंबीरता से बताते हैं वो सारे लोग कह रहे हैं कि कॉंग्रेस अब कॉंग्रेस नहीं रही है अब कॉंग्रेस अर्बन नक्षनों के कबजे में चली गई है कॉंग्रेस अब बाम अपन्थियों के चंगुल में फसी हुई है तो हमारे एक मित्रेन उनको पूशा कि आप एक कैसे कहते हैं तो उन्होंने का उनका मैनिफेस्टों देख लीजिए, इस बार का कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों देख लीजिए, कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में जो कहा है, वो चिंता जनक है, गंबीर है, और ये माववाद की सोच को धर्ती पर उतारने की उनकी कोशिस है, उन्होंने कहा है कि अगर कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो हर एक की प्रॉपर्टी का सर्वे किया जाएगा हमारी बेहनों के पास सोना कितना है उसकी जांच की जाएगी उसका हिसाब लगाए जाएगा हमारे आदिवासी परिवारों में चांदी होती है सिल्वर कितना है उसका हिसाब लगाया जाएगा सरकारी मुलाजिमों के पास कितना जगा है क्या है पैसे कहा है नोकरी कहा है उसकी जांच की जाएगी इतना ही नहीं आगे क्या कहा है यह जो गोल्ड है बहनों का और और जो संपत्ती है यह सब को समान रुप से वित्रित कर दी जाएगी क्या यह आपको मंजूर है क्या आपकी संपत्ति सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या आपकी संपत्ति को आपने महनत करके कमाई हुई संपत्ति को सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या उस संपत्ति को मेरी बाता और बहनों की जिन्दगी में सोना वो सिरब शोव करने के लिए नहीं होता है उसके स्वाविमान से जुड़ा हुआ है उसका मंगल सुत्रा वो एक सोने का कीमत का मुद्दा नहीं है उसके जीवन के सपनों से जुड़ा हुआ है तो मुझे छिनने की बात कर रहे हैं अपने मैनिफेस्टों में गोल ले लेंगे सब को वित्रित कर देंगे और पहले जब उनकी सरकार दिनों ने कहा था कि देश की संपत्ती पर पहला अधिकार मुसलमानों का है इसका मतलब ये संपत्ती कटी करके किसको बाटेंगे जिनके ज़्यादा बच्चे हैं उनको बाटेंगे गुस्पेठ्षों को बाटेंगे क्या आपकी महनत की कमाई का पैसा गुस्पेठ्षों को भिया जाएगा आपको मंजूर है ये ये कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे उसकी जड़ती करेंगे जान करेंगे और फिर उस संपति को बाड़ देंगे और उनको बाटेंगे जिनको मनमोन सिंग जी की सरकान ने कहा था कि संपति पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है भाईयों बहनों ये अर्बन नक्सल की सोच मेरी माताओं बहनों ये आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे यहां तक जाएंगे मैं कहने आयो